नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं सोनू चौधरी और इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरात के बाईवाड़ा इलाके में। यहां पर टोटल किसानों की अर्थव्यवस्था जो है आलू पर ही आधारित है। एक बड़े क्षेत्रफल पर यहां पर आलू की खेती जो है किसानों द्वारा की जाती है, लेकिन बदले मौसमी स्वभाव, मौसम में लगातार हुई तब्दीली से किसानों की कमर टूट कर रह गई है। किसानों की जमा पूंजी जो है आलू में एक अदद उत्पादन के लिए लगी हुई थी। सभी को पता है कि किसान के पास में रोजी रोटी का जरिया सिर्फ आलू की फसल होती है, लेकिन प्रकृति ने जो इन किसानों की उम्मीदों पर पानी फेरा है, उससे किसान की आह तक निकल गई, यानी चीख निकल गई है। यहाँ पर पैदावार का स्थिति जानने के लिए हम गुजरात में डेरा जमाए हुए हैं और हम आपको लगातार गुजरात के हर एक इलाके से जहाँ पर आलू सबसे ज़्यादा होता है वहाँ से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि आप लोगों के अंदर जो अराजक तत्वों ने नकारात्मकता भरी है कि ये नहीं होगा, हम उस पर पर्दापण कर रहे हैं। यानी कि जो चीज़ छुपी हुई है, जिसे आप लोगों को जानकारी नहीं पहुंचने दी जा रही है, उन चीज़ों से यहाँ गुजरात में आकर रूबरू दिखा रहे हैं लाइव के माध्यम से कि आप देखिए गुजरात में क्या स्थिति है। अभी अगर देखा जाए, ये इनका लगभग पंद्रह बीघा यहाँ पर गुजरात में टोटल पक्के की ज़मीन होती है, यानी कि बीस बिस्वे की। और पिछली बार से यहाँ पर पैदावार जो है, आप उत्पादन भी बोल सकते हैं, लगभग पचास प्रतिशत जो है कम है। कम का कारण जो है किसानों द्वारा ये बताया गया है कि सबसे पहले जब बुवाई हुई थी तो बारिश, उसके बाद में बारिश से थोड़ा बहुत बचा भी था, तो फिर जो है ओलावृष्टि, जो मैं आपको वीडियो के माध्यम से दिखाया भी था कि वहाँ पर ये स्थितियाँ हैं। और उसके बाद में स्थानीय भाषा में सुकोरा रोग, और हमारी जो भाषा है वो लेट ब्लाइट और झुलसा, उससे किसान काफ़ी परेशान रहे। किसानों ने यहाँ पर पाँच पाँच छः छः स्प्रे कर दिया, यानी कि जो जिसने बताया वो झोंक दिया, लेकिन खुदाई जब शुरू हुई तो किसानों की हालत जो है पस्त हो गई। अब किसान, क्योंकि यहाँ पर टोटल अगर देखा जाए, हब है ये, गढ़ है ये, और यहाँ पर जो है पुखराज हो, ख्याति हो या हो बादशाह राशन आलू, जो कि हाई यील्ड वैरायटी, जो कि ज़्यादा पैदावार देती हैं, इस बार जो है औंधे मुँह गिर गई। औंधे मुँह गिरने का कारण आप ये देखिए, ये है। अब इससे आप कंपैरिजन कर लीजिए कि जो है ये जो अंडर साइज़, यानी गोले गुल्ला से भी छोटा आलू, और जो छोटा थोड़ा बहुत रह गया है और उससे उसकी जो संख्या जो है बिल्कुल तो आप मान सकते हैं कि कम ही है। और ऐसे में यही वो कारण है कि कोल्ड स्टोरेज मालिक जो हैं इस बार काफ़ी परेशान, किसान परेशान, उधर कोल्ड मालिक परेशान, व्यापारी भाई भी परेशान कि आखिर जो है पैदावार का हुआ तो हुआ क्या। मेरे साथ में कुछ किसान मौजूद हैं, मैं इनसे पूछ लेता हूँ। नमस्ते जी।
हाँ नमस्कार।
क्या नाम है जी आपका?
माना भाई।
माना भाई। माना भाई, आ, कौन सा इलाका पड़ता है आपका?
आपका बाईवाड़ा।
बाईवाड़ा। यहाँ पर टोटल जो आपकी जो अर्थव्यवस्था है वो किस पर आधारित है?
आलू ऊपर।
आलू पे। कितने बीघा में आप आलू लगाए हैं?
पंद्रह बीघा में लगाया।
पंद्रह बीघा में। पंद्रह बीघा में कौन कौन सा आलू लगाए हैं?
सभी पोखरा जी।
Total Pukhraj. Pukhraj high yield variety बोली जाती है।
नहीं नहीं आ साल तो बहुत छोटी साइड है।
इस साल छोटा सा आलू
हाँ।
कम
एकदम छोटी साइड।
पिछली बार क्या था? लास्ट ईयर
और तो ज़्यादा था।
पिछली बार जैसे मैं बात करूँ पंद्रह बीघा। लगभग हमारे उत्तर प्रदेश का तो पचास बीघा हो गया, कितना होगा? हमारे यहाँ का उत्तर प्रदेश का पचास बीघा। तो पचास बीघा में जैसे कि अभी पंद्रह बीघा में पिछली बार कितना पैकेट था?
पंद्रह अगली साल तो चार सौ साल
गई साल तो बे हजार पैकेट हुआ था
पैकेट
कितना?
बे हजार पैकेट।
दो हज़ार पैकेट। दो हज़ार पैकेट पिछली बार हुआ था।
हाँ।
और इस बार?
वो साल तो आठ सौ नौ सौ था सही।
आठ सौ नौ सौ पैकेट।
हाँ आठ सौ नौ सौ पैकेट था
अच्छा तो ये जो आपने जो सोइंग की थी, थोड़ा लैंग्वेज का प्रॉब्लम आ रहा है ना? मैं हिंदी बोल रहा हूँ, मैं हिंदी बोल रहा हूँ, आप जो है गुजराती बोल रहे हैं, तो थोड़ा का वो देखिए।
सुकारा
मैं ये पूछ रहा हूँ, ये जो आपने सोइंग की थी, बुवाई, वो कौन सी मंथ में की थी?
सुकारा है ना सुकारा।
सुकारा तो आया
हाँ बावेतर हाँ अगियारमा
અગિયારમાં
पंद्रह तारीख पंद्रह।
पंद्रह नवंबर में।
हाँ।
अच्छा, आज कितने दिन का ये आलू हो गया जो खुदाई कर रहे हैं आप?
वो तीन महीना हुआ।
नब्बे दिन का आलू।
हाँ।
और पैदावार, प्रोडक्शन,
वो एकदम कम છે ને પ્રોડક્શન
ये जो जैसे कि आप बोल रहे हैं ना कोल्ड स्टोरेज ऑनर्स, क्या कह रहा है?
कोलेस्ट्रॉल
कोल्ड स्टोरेज ऑनर्स जो है आपके फील्ड में आया
એટલે नहीं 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 भरा दे।
क्या? कोल्ड भर जाएंगे इस बार?
પચાસ ટકા નહીં ભરાય.
कोई नहीं भरा।
अच्छा अच्छा, चलिए, मेरे साथ में जी अभी मौजूद हैं। राम राम जी।
राम राम जी।
आ, नाम बताएं जरा।
मेरा नाम परबत भाई है।
परवीन भाई।
हाँ परबत भाई।
परवीन भाई, कितने बीघा आलू करते
मेरे पंद्रह बीघा आलू है।
हैं? पंद्रह बीघा आलू करते हैं। कौन सा आलू को वैरायटी करते हैं?
मैंने बादशाह भी लगाया है और पोखराज भी लगाया है। और बारिश के कारण ते रोग आ गया है तो इसने पचास टका ही कम है आलू है।
पचास टके का मतलब है, टका मतलब परसेंटेज से बोल रहे हैं ना,
आधा आधा आधा। दो साल मेरे को इक्कीस सौ बाईस सौ कटा हुआ था। आज साल मेरे को नौ सौ साढ़े नौ सौ ही हुआ है कटा। बारिश के कारण ये रोग आ गया है, सुकारा का रोग आया, जो दवाई लगाई थी हमने तीन तीन चार चार बार दवा लगाई थी, पर कोई उत्पादन की मालिश नहीं हुई। छोटा छोटा आलू नींबू की तरह आलू है।
नींबू की तरह।
हाँ।
जैसे कि हम देख रहे हैं कि जैसे कि अभी गुजरात में हम फ़ोन करते हैं तो कुछ लोग जो है हाई यील्ड बता रहा है, कुछ पुराने फ़ोटो को डाले जा रहे हैं, क्या ये हाई यील्ड है?
हाँ नहीं है नहीं है, वो तो पुराना वीडियो दिखाता है, सब पुराना वीडियो दिखाता है। बारिश के कारण ये सब आलू की खेती का नष्ट हो गया है।
इधर जो है ओला बर्फ़ हुआ, बर्फ़ पड़ा था क्या?
हाँ बर्फ़ ही पड़ा था, झाकड़ हुई थी, बहुत झाकड़ है, इसलिए तो रोग आ गया सुकारा का।
अच्छा, जो आपका ओला है जो बर्फ़।
तुमस तुमस कहते हैं हमारा। तुमस के कारण आलू के ऊपर रोग आ गया, बहुत नुकसान हो गई है आलू में।
जैसे कि अब क्या आप जो है लग रहा है जैसे कि ये प्रोडक्शन डाउन है इसके बाद इसके क्या अब क्या करने का इरादा है?
डाउन है।
क्योंकि इसमें तो आपका घर का खर्चा भी नहीं चलेगा।
अरे खर्चा भी नहीं चलेगा, स्टोर में तीस तीस चालीस टका माल ही जाएगा, स्टोर भी खाली रहेगा।
नहीं, वो तो हो गया, ये तो क्लियर हो गया। पहले ना प्रवीण भाई पहले बता रहा था कि बम्पर पैदावार है और हमने कहा भाई बम्पर पैदावार कैसे हो सकती है, क्योंकि वहाँ सुकारा रोग था, हैवी रेनफॉल हुआ था और जो बर्फ़बारा हुआ था, तो ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन पुराना फोटो और वीडियो डाल के हमको मतलब पूरा ऑल इंडिया को भ्रमित कर रहा है आपका यहाँ का।
भ्रमित कर रहा है, पुराना वीडियो डाल के भ्रमित कर रहा है, लेकिन ये मौजूद है ना खेती के लिए, मौजूद है, सब दिखाते हैं, हम दिखाते हैं ना आलू। हाँ वही छोटे नींबू की तरह ही है।
कितना बीज का और इसका पूरा खर्चा कितने का आया होगा आपका पंद्रह बीघा?
पंद्रह बीघा में हम तो तीन तीन लाख रुपया खर्चा हो गया है। और और खाता और पानी बियारण सब कुछ दवाई बवाई सब कुछ लगाई और दो लाख की होता है।
तीन लाख का वो गया और दो लाख की दवाइयों में गया,
एक लाख रुपया खर्चा माथे आ रहा है।
मतलब आपके ऊपर ही टिप गया।
ऊपर या ऊपर ही टिक जाता है एक लाख रुपया।
बारदाना वारदाना कोल्ड वाला देता है या आपका खुद का होता है?
हम्म, खुद का खुद का।
तो इस बार प्रोडक्शन में ज़्यादा फ़र्क है।
पचास टका दी आधा है।
अच्छा, मेरे साथ में ताऊ मौजूद हैं। ताऊ राम राम।
राम राम।
क्या नाम है?
अपना नाम बाबू भाई
बाबू भाई। इलाका कौन सा?
बाईवाड़ा।
बाईवाड़ा। टोटल प्रोडक्शन किसका होता?
टोटल प्रोडक्शन आलू की।
आलू पे ही खेती करते हैं।
आलू पंद्रह बीघा खेती है।
कितना आप कितना बीघा करता है? पंद्रह बीघा। कौन सा आलू करता है?
પોખરાજ।
राज। लास्ट ईयर से इस बार कितना प्रोडक्शन है?
આધા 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 અમને ઉત્પાદન મળ્યું આધો।
आधा उत्पादन है इस बार। कैसा साइज साइज दिखाएंगे जरा?
અને छोटी है સાઈડ में કમ है एकदम આધી ચીકુ ચીકુ સાઈડ છે અને પૂર્ણ ઉત્પાદનમાં મને બહુ નુકસાન છે।
नुकसान बहुत ज़्यादा है। और नुकसान का जो सबसे बड़ा ये बता रहे हैं कि रेन, हैवी रेन और बर्फबारी और then सुकारा, लेट ब्लाइट,
और સુકારા આવી ગયા और ઝાડ બધા સુકાઈ ગયા। અચ્છા વત્તા વરસાદને કારણે બધું જમીન ફીટ થઈ ગઈ એટલે ઉત્પાદન પૂરું મળ્યું નહીં અમને।
पूरा आलू को जो टाइमिंग था फुलाव का, साइज डेवलप होने का, वो नहीं हो पाया।
ઓ પૂરા આલુની ટેમ આવીને ફૂલવાની એટલે ઠંડી બહુ પડી એટલે ઝાડ બાળી નાખ્યા।
जिस समय पर फुलाव का समय था उस समय पर सुकारा और ठंड ने आलू को फुलाव नहीं दिया, यही कहना चाह रहे हैं ना ये?
હા, આજે હજી ઠંડા ઠંડી બહુ પડી એટલે ઝાડ બળી ગયા એટલે ફૂગવાનું બંધ થઈ ગયું। અચ્છા, બરફ પડ્યો એટલે.
ताऊ जी अब क्या लग रहा है आपको? मैं मेरा लैंग्वेज आपको समझ नहीं आ रहा होगा, है ना?
समझ नहीं आ रहा है।
समझ नहीं आ रहा। मैं पूछ रहा जैसे कि हम देख रहे हैं अब ये प्रोडक्शन निकला है, अब इसे क्या लग रहा है कि आपका जो जो खर्चा हुआ है, जितना खर्चा हुआ है वो निकल पाएगा?
ना खर्चा और मेरे को नहीं मिलेगा, आएगा माथे आएगा, मेरी मजदूरी नहीं मिलेगा। अच्छा ચમ કે માલ બહુ હતા નીકળ્યા એટલે અચ્છા મેરે એમ કે ઉત્પાદન પચાસ ટકા મળ્યું એટલે મને ખર્ચા પૂરું વાવેતરનો ખર્ચો નહીં મળે.
ताऊ डेयरी हमने देख ली और खेत भी दिखा दीजिए ज़रा। ताऊ जी ने दिखाया है कि लगभग पंद्रह बीघा का पक्के में आ, ये खेत है। इसके साथ और और भी है क्या आगे?
आगे आगे।
आगे भी है। अच्छा, तो कुल मिला के ये है। आप डेयरी देख लीजिए, क्या इसमें आप जो है प्रोडक्शन का अनुमान लगा सकते हैं। मैं कहूँगा ताऊ जी से एक बार रोक खा ओपन कर दीजिए, इसका देखते हैं ट्रैक्टर के पीछे तो आ, ये स्थितियाँ अभी जो है आपके सामने क्लियर हो जाएंगी क्या प्रोडक्शन है। आ, जब तक मैं इनसे पूछ रहा था। राम राम जी, क्या नाम है जी आपका?
રામ રામજી. ભેમાભાઈ.
पेमा भाई। पेमा भाई, क्या लग रहा है?
આ સાલ તો બહુ પરેશાન છે ખેડૂતો અને વાવેતર ઘઉં કર્યું પણ ખર્ચા બહુ છે બરાબર, અને વરસાદના કારણે બાણ બાણ બળી ગયા અને પચાસ ટકા માલ નીકળ્યો છે બરાબર. હા, હાલ કોઈ ખરીદવા આવતો છે નહીં બરાબર. એવી રીતે અમારે કેના માટે પૂરું કરવાનું? અમે આલુ માટે ખર્ચા કરતા હોય બરાબર, ત્રણ લાખનો ખર્ચો છે. હવે અમારે આલુ હાલ કોણ સો રૂપિયા ખરીદી એમ નહીં, આ જેને જેને માલ નીકળ્યો છે બરાબર, એટલે કાં કરે કે આપ
प्रोडक्शन कम और इसका जो कारण था वो आपने बताया बारिश, सुकारा, जो लेट ब्लाइट वगैरह,
કમ સુકારા લેટ સુકારા આવ્યા એટલે અમે દવાઓ બહુ ખૂબ છોટી પણ કોઈ ઝાડ બળી ગયા એટલે એના કારણે અમારે સુકારા આવી ગયા.
जो अपने जो फर्टिलाइजर्स और जो केमिकल्स हैं बचाने के लिए, सेविंग के लिए इस पे पटेटो को, उसका नहीं इंतजाम किया?
અમે બહુ દવાઓ બહુ બહુ છોટી પણ કોઈ એનાથી ફેરફાર પડ્યો નહીં બરાબર. બધે ઝાડ બળી ગયા બરફને લીધે અને સુકારો ખૂબ આવી ગયો બરાબર, એના લીધે બાણ બળી ગયા અને માલ નીકળ્યો નથી, છોટો છોટો માલ નીકળ્યો અમારે.
छोटा छोटा माल लिख रहा है, यानी गोली साइज जो है, तो दिखाएंगे जरा खुद के।
સાઈડ. હા, છોડો દેખા લો.
और जो एक, एक सवाल मेरा ये था कि क्या इस बार जो है कोल्ड स्टोरेज हो जाएगा फुल?
કોલિસ્ટર આ સાલ નહીં ભરાઈ ગયા, પચાસ ત્રીસ ટકા કોલિસ્ટરમાં માલ આવશે, ત્રીસ ટકા.
तीस तक, तीस, तीस पर, तीन सौ का मतलब तीस परसेंट ही माल आएगा इस बार।
હા, ત્રીસ પર્સન્ટ માલ આવેગા. હા, આ સાલ અમે બતાવો, અમે તમારે તમારે ટ્રેક્ટર ખોદે માલ કે નીકળે છે અમારો અમારો માલ જ નથી નીકળતો.
देखिए किसान साथियों, ये भैया देख बता रहे हैं कि आप खुद देखिए, यहाँ पर आप देख लीजिए, ये थोड़ा आगे आइए,
માલ જ નથી નીકળતો.
અમારા છોટો છોટો માલ નીકળે છે. આ છોટો છોટો માલ નીકળે કે અમારે પૂરું કરવાનું માલ નીકળતો નથી. સુકારાને લીધે બધે બાણ બાણ બળી ગયા અને અમારે ઉત્પાદન એના માટે અમારે પૂરું કરવાનું ખેડૂતને. લાઇટ બિલ ભરવા, ખર્ચાના દવાના ખર્ચા કરવા કે કેવી રીતે અમારે જીવવાનું? આ માલ જ નથી નીકળતો, બધો સુકારો આવી ગયો. બરોબર? કેવી રીતે આ માલ આ આવો માલ કોણ લે? પચાસ ટકા અમારે કોઈ માલ લેવા તૈયાર નથી.
जैसे सुनने में आ रहा है कि कुछ लोग जो है वह इस प्रोडक्शन को हाई यील्ड के रूप में प्रमोट कर रहे हैं कि बम्पर पैदावार है। आपके कौन सा इलाका है आप?
आपका इलाका बाईवाड़ा।
बाईवाड़ा। टोटल कितना विलेज होगा यहाँ पर?
आपका चार हज़ार ગામની વસ્તી છે।
बाईवाड़ा में चार हज़ार गाँव है और चार हज़ार गाँव में आलू ही होता है और चार हज़ार गाँव का प्रोडक्शन ही यही आ रहा है।
चार हज़ार। आलू सब आलू आता है। ये नहीं जा रहा है, सब आलू, सब पॉल्यूशन कम आ रहा है।
इधर से साबरकांठा कितना किलोमीटर है?
साबरकांठा।
मतलब एरिया यही है।
हाँ एरिया ये।
तो कुल मिला के इस बार जो है प्रोडक्शन ने किसान साथियों, किसानों को करारा झटका दिया है। गुजरात में हालत जो फोटो वीडियो व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में महाज्ञानियों प्रोफेसरों द्वारा जो डाली जा रही हैं वो पुरानी और फर्जी है, यानी कि पुरानी जो दो तीन साल पुरानी, दो तीन पिछले साल ज़रूर प्रोडक्शन था, लेकिन लेकिन इस बार जो है प्रोडक्शन पूरी तरीके से खेतों से नदारद है। और यही कारण है कि इस बार जो है किसान जो है कहने के लिए विवश हो रहे हैं कि पचास परसेंट पैदावार गिरी हुई है और तीस प्रतिशत के आसपास ही गुजरात में इस बार जो है कोल्ड जो है लोड हो पाएंगे। लेकिन जिस तरीके से जो माहौल क्रिएट करने का अराजक तत्वों ने प्रयास किया जा रहा था, अब उस पर जो है देख लीजिए प्रयास पूरे धूमिल ना कर दिए तो इसका नाम सोनू चौधरी नहीं है, क्योंकि ग्राउंड जीरो पे मैं आपको लाइव रिपोर्ट दिखा रहा हूँ, किसानों से बात कर रहा हूँ, ताकि जो ज़मीनी सच्चाई है वो देश भर के किसानों को पूरी तरीके से मिले, चाहे वो आड़ती भाई हों, व्यापारी भाई हों या कोल्ड मालिक हों, सबको गुजरात के बारे में एक जेन्युइन जो सच्चाई है, जो रियलिटी है वो मिलनी चाहिए, जिससे जो है किसानों का जो नुकसान है और जो वो है, हालांकि गवर्नमेंट ऑफ गुजरात कुछ जो है सर्वे वगैरह करा रही है,
कोई सर्वे नहीं कराया तुम आया फिर।
मतलब गवर्नमेंट भी सर्वे नहीं करा, यानी चारों तरफ से किसान जो है मारा जा रहा है, बेबस है, लाचार है, लेकिन अराजक तत्व अपनी अराजकताओं से बाज नहीं आ रहे। और इन अराजकताओं को, अराजक तत्वों को जवाब देने के लिए मैं इस समय पर गुजरात में था और मेरा लगातार वीडियो आप लोगों के लिए आता रहेगा, जिससे इनके अरमान धूमिल होते रहें, इनके अरमान परवान ना चढ़ पाए, क्योंकि ज़मीनी सच्चाई यही है। बहरहाल मेरे साथ बायवाड़ से इतना ही।